जी फ्रेंड्स नमस्ते। एक्चुअली आज पॉलिटिकल Perception पढ़ रहा था, पॉलिटिकल थॉट आइडियोलॉजी पढ़ रहा था, तो पढ़ते पढ़ते मार्क्स और लेनिन पे ध्यान गया। तो मार्क्सवादी Perception को मैंने पढ़ा, बड़ा बेजोर लगा। लेनिन का पॉलिटिकल Perception पढ़ा, बड़ा बेजोर लगा। लेकिन भाई अपने समाज में पॉलिटिकल Perception किस तरह का होता है वो तो आप देख ही रहे हैं, on the basis of useless things. But वो जो Perception दिया हमारे समाज को ग्रहण करना चाहिए, एक्सेप्ट करना चाहिए, according to that, with the help of that perception समाज को डील करना चाहिए। एक्चुअली उन्होंने कहा है कि जो सामंतवादी है, जो अहंकारी है, जो पूंजीवाद है, उन सबों को आप देखिए और उन सबों को आप देख करके छोड़िए नहीं, देखिए और रोकिए, क्योंकि वो लोग जो कमज़ोर वर्ग के लोग हैं उनको सताता है, शोषण करता है। तो फिर ये शोषणवादी जो विचारधारा है उसको आप रोकिए, उसका विरोध करिए। तो ये Perception मेरे ख्याल से समाज के लिए बहुत बेस्ट है। अगर समाज नहीं चाहता है तो फिर समाज दोषी है। उन्होंने लेनिन मार्क्सवादी जो Perception ऑफ पॉलिटिक्स है ये मुझे अच्छा लगा। पढ़ते पढ़ते एक नज़र गया तो मेरे ख्याल से बेजोर Perception दिखा। लेनिन का भी वही है कि समाज में जो सामंतवादी है, पूंजीवादी है, जो गलत विचारधारा के लोग हैं और अपने से नीच, नीचे वर्ग के लोगों को, कमज़ोर वर्ग के लोगों को, दलित समाज के लोगों को वो लोग दबाते हैं, परेशान करते हैं, शोषण करते हैं, व्यवहारिक हो, शारीरिक हो, मानसिक हो, हर तरह से टॉर्चर करते हैं, एक्सप्लॉयटेशन करते हैं। तो उन सबों का विरोध हो, ये Perception लेनिन का भी है, मार्क्सवादी का भी है। तो मेरे समझ से अच्छा है। तो ये जो Perception है ये सीखना चाहिए लोगों को। हम लोग पढ़ करके क्या पढ़ करके समाज में इम्प्लीमेंट करते हैं। यहाँ जितने भी लोग आते हैं समाज में ये कहते हैं कि देखो समाज से गरीबी हटाओ, गरीबी हटाओ। ये बिल्कुल बात सही है कि समाज से गरीबी हटाओ, लेकिन होता क्या है कि गरीबी हटाते हटाते बेचारे गरीब ही हट जाते हैं और वो खुद को मजबूत हो जाता है। तो यानी कि ऐसा Perception, पॉलिटिकल Perception हमारे समाज में है कि ना तो लेनिन की विचारधारा, ना तो मार्क्सवादी विचारधारा, किसी विचारधारा को यहाँ पे लोग एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे हैं। उन सबों को देख के, सुन के, समझ के एक अपना विचारधारा, यानी कि सब कुछ हटाओ, गरीबी हटाओ, सब कुछ हटाओ, सबको हटाओ, बस अपने आप को मजबूत करो। तो ऐसी विचारधारा समाज में सूटेबल नहीं है समाज के लिए, क्योंकि एक समाज में इक्वलिटी का भी भाव होना चाहिए, बराबरी का भाव होना चाहिए। ऊंच नीच का जो ये सोच है लोगों का वो कम कम होना चाहिए। अनटचेबिलिटी की प्रॉब्लम है उसको भी हटाना है समाज से।
फिर कई सारे अवगुण है समाज के, तो वो अवगुण सबको दूर करना है। और ये दूर करने के लिए कौन है? सोशल एक्टिव एक्टिविस्ट है और पॉलिटिकल पार्टीज है। नेताओं नेताओं का तो यही काम है, वो तो यही बोलते हैं इलेक्शन से पहले तो बहुत अच्छा एजेंडा होता है समाज के लिए, लेकिन आफ्टर इलेक्शन फिर समा वो एजेंडा बदल जाता है। रूलिंग एजेंडा अलग है और बनने से पहले का बिफोर इलेक्शन एजेंडा अलग है, दो अलग अलग एजेंडा समाज में है। तो यही एजेंडा से हम लोगों को बच के रहना है कि भाई लोग कह क्या रहे हैं, कर क्या रहे हैं, इस बात का एनालिसिस हम लोगों को करना चाहिए। As a being being a good citizen of nation, एक अच्छा नागरिक होने के नाते आप इस पे जरूर चिंतन करें, जरूर समझें, देखें, फिर देख करके अपना सही डिसीजन लें। Thank you.